सामने आ रही है सूचना विभाग के प्रमुख फ्रचिव ने मतदान किया है संजे प्रसाद ने परिवाव संग आज वोट डाला है बतादे कि पाच्वे चरण को लेकर आज वोटिंग चल दे है वहीं लखनव की जनता से मतदान करने की भी अपील वो करते हुए नजराए अधिक से अधिक वोट करने की आज उन्होंने अपील की है प्रसाद ने परिवाद के साथ मतदान के पहँचे और अपना मתदान करते हुए नजराए साति उन्होंने लखनव की जनता से मतदान करने की भी अपील की वोट दे है बड़ी खबर सामने आ रहे हैं जहां उन्होंने लखनव की जंता से मतदान करने की अपील की अधिक से अधिक वोट करने की भी अपील की ये बड़ी खबर लखनव से आपको बता रहे हैं तूशना विभा के प्रमुख सचिव ने आज मतदान किया है उन्होंने परिवार संग मतदान के इंदू पहुच कर अपना मतदान किया है आप तस्वीरों में भी देख सकते हैं कि संचे प्रसाद मतदान के इंदू पहुचे अपने परिवार के साथ और वहां मतदान करते साथ उन्होंने लखनव की जनता से मतदान करने की भी अपील किया उन्होंने कहा कि अधिक से अधिक वोट जनता को आज करना चाहिए बता दे कि लोग सबा चुनाव को लेकर आज ये पाचवे चरण का मतदान चल रहा है सुभा से ही सभी लोग मतदान करने के लिए मतदान केंदर पहुच रहे हैं कई बड़े दिगश नेता पहुचे हैं अभी नेता पहुच रहे हैं वही अगर यूपी की बात करें तो सुभा से मतदान जावी है और लखनव में फूच्णा विभा के प्रमुख सचिप ने भी आज मतदान पिया है आप टीवी स्क्रीन पर उनकी तस्रूरे भी देख सकते हैं कि आज वो परिवाब के साथ मतदान केंदर पहुचे और मतदान करते हुए नज़र आए उसका इस्तेमाल करना चाहिए और अपने मत अधिकार का प्रयोग करें जरूरी है हर नागरी का अधिकार है उसका इसका इस्तेमाल करना चाहिए यह बड़ी कबर इस वक्के आपको बता रहे है जोहां आज लखनव में संजय प्रिसाद ने मतदान किया है यह बड़ी है और रहम जौनकारी सामने आ रही है सूशना विभाग के प्रमुक सचिफ ने आज मतदान किया है वो अपने परिवार के साथ मतदान केंद्र पहुचे और मतदान करते हुए नजर आए साथ ही उन्होंने लखनव की जनता से मतदान करने की भी अपील की है उन्होंने अधिक से अधिक वोट करने की आज अपील की है ये बड़ी कबर सामने आ रहे है जोहां लोग सबार चुनाफ को लेकर आज पाच्वे चरण का मतदान चल रहा है और इसे बीच यूपी में लगातार सुभा से ही लोग मतदान केंदर पहुच रहे हैं और अपने मत का प्रयोग कर रहे हैं और इसे बीच सूशना विभा के प मुक्स अच्व भी पहुचे और उन्होंने अपने परवार के साथ मतदान किया